तो मिस्टर दिलीप सिंह जो है मुझसे help चाहते हैं। उन्होंने लिखा हुआ है कि any cell have the type one nine seven one slash seven two, in the next that below have the type one nine seven two seven three, one nine seven three seven four, one nine seven four seven five. तो ये स्लैश लगा हुआ है, दिख रहा है ना सर आपको? मतलब वो एक सीक्वेंस नंबर जनरेट करना चाहते हैं कुछ इस तरह से। आ, अगर हम दो हज़ार से स्टार्ट करते हैं, सिंपल रहेगा, टू थाउजेंड वन स्लैश मान लीजिए वन जीरो, ठीक है, two thousand two slash one one, two thousand three slash one two. अब ऐसी सीक्वेंस, ऐसा फॉर्मूला वो चाहते हैं जब वो नीचे ड्रैग करें तो इसी सीक्वेंस में आगे इंक्रीज होता चला जाए। तो अगर नॉर्मली आप ड्रैग कर देते हो तो सीक्वेंस आएगा, बट टू थाउजेंड थ्री जो है वो थ्री रहेगा, यहाँ भी फोर करना है, तो प्रॉब्लम यहीं पे फंसता है। तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पे मान लीजिए अगर डिजिट फिक्स है कि टू थाउजेंड थ्री तीन डिजिट का है और बाद में स्लैश के बाद दो डिजिट का है, तो यहाँ पे किया जा सकता है लेफ्ट का फॉर्मूला। लेफ्ट इसमें से हम चार कैरेक्टर को अलग करें, ठीक है, और फिर यहाँ हम राइट का फॉर्म राइट का फॉर्मूला लगाएंगे, इसी में कॉन्करेंट कर देता हूँ मैं ट्वेंटी थ्री, और इसमें हम प्लस वन कर देते हैं। फिर यहाँ कॉन्कैटिनेट का फॉर्मूला में स्लैश लगेगा, फिर एन परसेंट, और यहाँ पे राइट का फॉर्मूला लगेगा और यहाँ से राइट से टू लेटर अलग होगा और उसमें प्लस वन हो जाएगा, ठीक है सर। ये समझ में आया आपको? हमने किया लेफ्ट लेफ्ट से चार लेटर को अलग कर दिया, उसमें प्लस वन कर दिया, राइट से चार लेटर को अलग कर दिया, उसमें प्लस वन कर दिया, दोनों को फिर स्लैश से ज्वाइन कर दिया। शिफ्टन जी कोई डाउट इसमें? क्या समझे नहीं क्या बोले आपने? देख लो, मैंने राइट लेफ्ट से फॉर्मूला लिया, चार लेटर लिया, हमने देखा कि चार लेटर है, two thousand three four five चार लेटर है तो चार लेटर ले लिया। फिर राइट से मुझे लग रहा है कि दो लेटर है तो मैंने यहाँ से राइट से दो लेटर ले लिया और इसमें प्लस टू टू लेटर ले लिया। अब उन दोनों को ज्वाइन करने से पहले प्लस वन करेंगे और यहाँ पे स्लैश, क्योंकि स्लैश इसका ज्वाइनर है, आ गया सर, किया तो ये तो वर्क कर रहा है, लेकिन कब तक करेगा? जब निन्यानवे तक करेगा, सौ के बाद तो नहीं करेगा ना, क्योंकि सौ के बाद तो सर जो एक सौ एक हो जाएगा, तो ये दो लेटर ही अलग कर पाएगा ना। और ये भी आपको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक करेगा, दस हज़ार होगा तो ये पांच लेटर में हो जाएगा। तो यहाँ थोड़ा सा डायनेमिक करना है। हमें पता है कि दोनों नंबर के बीच का सेपरेटर क्या है, स्लैश है। तो हमें एक फॉर्मूला हमारे पास होता है, एक नहीं दो होता है, एक होता है फाइंड, दूसरा होता है सर्च, दोनों एक ही तरह से काम करते हैं। फाइंड फॉर्मूला क्या करता है कि हम बताएंगे कि ये लेटर इसके अंदर है या नहीं है। वह यहाँ देखिए फाइंड फॉर्मूले में दिया कि स्लैश, बोला कि back slash A thirty six में और पहले नंबर से ढूंढना शुरू करो। इसने बता दिया कि ये पांचवें नंबर पे है। कल के डेट में अगर मान लीजिए दो हज़ार तीन जो है ये आपका दस हज़ार हो जाता है तो लेटर बढ़ जाएगा, बढ़ रहा है ना सर। तो हम क्या करेंगे कि जब लेफ्ट का फॉर्मूला लगाएंगे तो हम बोलेंगे फाइव यहाँ पे कि कितना लेटर चाहिए, तो हम बोलेंगे जो फाइंड का फॉर्मूला रिटर्न रिटर्न कर रहा है उसमें से एक कम। समझ में आएगा सर आपको फिफ्टीन जी? तो फाइंड का फॉर्मूला ये बता रहा है कि बैक स्लैश कितने लेटर के बाद है, तो जितने लेटर के बाद फाइव आपको रिटर्न किया तो हमने बोला फाइव से एक कम दे दो लेफ्ट को, तो ये डायनेमिक हो गया ना। अब यहाँ पे दो हज़ार तीन हो या दस हज़ार तीन हो या दस लाख तीन हो, ये आपको बैक स्लैश के पहले वाला सारा उठा के दे देगा। अब ये फिक्स नहीं हुआ फोर लेटर पे, ये फिक्स किस पे हो गया, बैक स्लैश पे। क्लियर है? अब राइट में कैसे करें, तो राइट फॉर्मूले को हमने बोला राइट और हमने बोला इसको कि इसमें से तुम इसकी कंप्लीट लेंथ, हमने बोला इसकी कंप्लीट लेंथ लो और उसमें माइनस कर दो फाइंड का फॉर्मूला, मतलब कि फाइव। अब इसकी लेंथ कितना है, तीन चार पाँच छः है, छः नहीं चार पाँच छः सात है, सात है लेंथ सर। तो सात में से पांच माइनस कर देगा तो बचेगा दो, फिर दो लेटर अलग कर देगा। कर दिया सर। इस फाइंड फॉर्मूले को मैं यहां डाल देता हूं, अब इसमें प्लस वन करता हूँ तो टू थाउजेंड फोर आ गया, और कॉपी करता हूँ इसमें और इसमें कॉन्कटानेट, यहाँ पे कॉन्कटानेट लगाता हूँ, बैक स्लैश देता हूँ और एन परसेंट अपना राइट का फॉर्मूला पेश कर देता हूँ। बट उसमें प्लस करना पड़ेगा हमें। अब कर दीजिए। अब इसको नीचे की तरफ आसानी से ड्रैग किया जा सकता है। अब फुल्ली ये ऑटोमेटेड हो गया, फुल्ली डायनेमिक हो गया। थोड़ा सा टाइम लग रहा होगा आपको क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला हो रहा है, तो क्या करें सर, थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आज एक काफ़ी है, और जो दिलीप सिंह की जो प्रॉब्लम थी I think लग रहा है कि वो भी सॉल्व हो जाएगी। मैं उनका वीडियो भेज दूंगा और आप भी इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करते समय कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे आप कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर दीजिएगा। Okay sir.